ManuBhaker ने फोर्थ फिनिश किया उनके बेस्ट इवेंट में 25 मीटर एयर पिस्टल में। वो एक्चुअली मनु का बहुत ही अच्छा परफॉर्मेंस वाला इवेंट है। जब Olympics के क्वालिफायर्स हुए थे तो सबसे अच्छा प्रदर्शन उन्होंने किया था इस इवेंट में। तो ऐसा लगा था कि वो पहली ऐसी भारतीय खिलाड़ी हो सकती है जो एक ही Olympics में 3 मेडल लाए।
एक बंदा जिसका नाम आप सब जानना चाहेंगे और याद रखना चाहेंगे वो है 19 वर्षीय जर्मन मैक्स डेनिंग। अभी 19 वर्षीय खास क्यों है? क्योंकि ये अकेला टीनेजर है जिसने 90 मीटर से ज्यादा की थ्रो यानी 90.02 मीटर्स की थ्रो इसी सीजन की है।
Olympics में 10 दिन खत्म हो गए हैं और अब ऐसा लगने लगा है कि भाई लक फैक्टर भी ना कोई चीज होती है। देखिए 10 दिन बाद इंडिया के पास 10 मेडल्स हो सकते थे। कैसे? 3 मेडल्स तो देखो आ चुके हैं, लेकिन 7 हमारे ऐसे एथलीट्स थे जो बस एक जीत दूर थे मेडल से। रंग जो भी हो, लेकिन एक जीत दूर थे मेडल से। तो यानी कि 7 और 3 मिलाकर 10 मेडल्स 10 दिन के बाद हमारे पास हो सकते थे, पर वो नहीं हो पाए। इतने सारे हार्ट ब्रेक्स हुए हैं, कभी-कभी तो दिन में 3-4 हार्ट ब्रेक्स हो गए। सबसे बड़ा हार्ट ब्रेक लक्ष्य सेन। ऐसा लगा था ब्रॉन्ज मेडल तो पक्का है, फाइनल में भी जा सकते थे विक्टर एक्सेलसन के खिलाफ, लीड ली थी उन्होंने दोनों गेम्स में, लेकिन खैर वो तो बीत गई सो बात गई। लेकिन ब्रॉन्ज मेडल मैच में जब वो मलेशिया के ली के खिलाफ खेलने वाले थे, हेड टू हेड रिकॉर्ड में लक्ष्य सेन का पलड़ा भारी था। हमने आपसे कहा था कैसे 5 बार भिड़ चुके थे, लेकिन 4 बार जीत लक्ष्य के हाथ में थी। लीड ली थी उन्होंने पहले गेम में, लेकिन दूसरे गेम में ली ने लीड लेने के बावजूद लक्ष्य के उन्होंने गेम जीता और डिसाइडिंग गेम में तो भाई दिल ही टूट गया। लक्ष्य नहीं जीत पाए वो ब्रॉन्ज मेडल, और वो जो चुभन है वो लंबे समय तक हमें महसूस होता रहेगा। ManuBhaker ने फोर्थ फिनिश किया उनके बेस्ट इवेंट में 25 मीटर एयर पिस्टल में। वो एक्चुअली मनु का बहुत ही अच्छा परफॉर्मेंस वाला इवेंट है। जब Olympics के क्वालिफायर्स हुए थे तो सबसे अच्छा प्रदर्शन उन्होंने किया था इस इवेंट में। तो ऐसा लगा था कि वो पहली ऐसी भारतीय खिलाड़ी हो सकती है जो एक ही Olympics में 3 मेडल लाए, लेकिन वो नहीं हो पाया। She narrowly missed and she finished in the fourth position. Nevertheless, we're very proud of her for bringing 2 medals for India, but it could have been a third medal for ManuBhaker as well. फिर तीसरा हार्ट ब्रेक हुआ जब अनंतजीत सिंह और Maheshwari Chauhan mix team skeet shooting event में बस एक पॉइंट, सिर्फ एक पॉइंट से हारे हैं चाइना से। आउट ऑफ 48 शॉट्स इंडिया ने 43 शॉट्स मारे और चाइना ने 44। तो अब समझ रहे हो लक फैक्टर, एक पॉइंट से मेडल रह गया। फिर Arjun Babuta, what a fantastic performance by him. ऐसा लग रहा था जब वो खेल रहे थे कि मेडल पक्का आ रहा है, लेकिन he finished in the fourth position. जब डिसाइडिंग फैक्टर आया तो 9.5 का अनफॉर्चुनेट स्कोर से वो मेडल कंटेंशन से बाहर हो गए।
याद आता है लवलीना बोरगोहिन का। Lovlina Borgohain was one of our biggest medal hopes, our boxing queen. बहुत अच्छा लड़ी वो रिंग में, लेकिन उनकी चाइना की अपोनेंट बाउट जीत गई और लवलीना जो एक जीत दूर थी मेडल से, वो मेडल हमारा रह गया। Another heartbreak was when Dheeraj and Ankita lost in the bronze medal match. In fact उनका भी ऐसा लग रहा था कि वो फाइनल्स में जाएंगे जब कोरिया के साथ खेल रहे थे, बहुत अच्छा परफॉर्म कर रहे थे, but in fact that didn't happen. Bronze medal match में वो यूएसए के खिलाफ थे। I remember बहुत विंडी था उस दिन और 6-2 से हम हारे। But again that was a huge heart break, क्योंकि लग रहा था आर्चरी से तो मेडल आना ही है। फिर निशांत देव, आप सबको याद ही होगा, it just felt like it was injustice done to him. जिस तरीके से उन्होंने परफॉर्म किया था, पहला राउंड लीड कर रहे थे, सेकेंड राउंड में भी लीड कर रहे थे as per the points. Marco ने खैर क्लोजन कर लिया था उनके अपोनेंट ने, लेकिन थर्ड राउंड में ऐसा लग रहा था बराबरी की टक्कर हुई है। इनफैक्ट निशांत तो मुझे और ज्यादा अग्रेसिव लग रहे थे, बट जब रिजल्ट्स आए तो मार्को जीत गए, निशांत एक जीत दूर थे मेडल से और वो मेडल भी रह गया। तो इस तरीके से हमारे 7 मेडल्स आते आते रह गए। My heart goes out to the athletes, क्योंकि हमें इतना बुरा लग रहा है, we are so gutted, heart broken. Just imagine वो किससे गुजर रहे होंगे फिलहाल। But let's move on from our sad sob stories, जो नहीं हो पाया उसे भुलाकर let's move ahead to the expectations. So Mister Tyagi, I hope you have some positive news for us.
The wife is always right, बीवी हमेशा सच कहती है। ये आप लिख लो, टैटू बना लो एक्चुअली, क्योंकि Sagarika ने कहा है कि ज्यादा पॉजिटिव खबर 11वें दिन से आने वाली है। तो मैं बता देता हूं, हमारे मिस्टर इंडिया यानी कि Neeraj Chopra finally in action दिखने वाले हैं। मेडल्स की बहुत जरूरत है। डे 10 जो है बहुत ही निराशाजनक रहा और इसलिए Neeraj Chopra का वो भाला फेंकना, वो जैवलिन फेंकना अब विकल्प नहीं, आवश्यकता बन चुका है। It's not an option, it's a necessity. अब नीरज की कहानी क्या रही है थोड़ा सा आपको बता देता हूं। ऑफ कोर्स ओलंपिक चैंपियन है, एशियन चैंपियन है, वर्ल्ड चैंपियन है, अपना ओलंपिक गोल्ड डिफेंड करेंगे। इंडिया के कैंप से होके ये कहना ही अपने आप में बहुत बड़ी बात होती है। लेकिन नीरज का सफर कैसा रहा है? 2024 में थोड़ा सा उनको अडक्टर का इशू हुआ था, थोड़ा सा कंधे में भी उनको तकलीफ है, इसलिए उन्होंने अपने आप को ओवर एक्सर्ट नहीं किया है। पावो नूरमी गेम्स और फेडरेशन कप दोनों को जीतने में सफल रहे with slightly underwhelming throws. I think his best is 88.36 meters इस सीजन, जो बताता है कि उन्होंने अपने आप को ज्यादा पुश नहीं किया है, क्योंकि वो अपने आप को पूरी तरीके से फ्रेश और तैयार और गियर्ड अप रखना चाहते हैं इस जैवलिन थ्रो के इवेंट के लिए, इस ओलंपिक गेम्स में। Fingers cross, we don't want any more upsets. Touch wood, touch wood, इसलिए पेड़ के पास खड़ा हूं, वुड के पास रहना चाहिए भैया, कुछ भी हो सकता है, इन ओलंपिक गेम्स का कोई भरोसा नहीं है। बट नीरज की कंपेरेटिव फील्ड के बारे में मैं बात कर रहा था, तो नीरज ने अपने आप को प्रोटेक्ट किया है, लेकिन जो दूसरी तरफ की जो फील्ड है, जो कंपेटिटर्स हैं, वो अच्छे खासे फॉर्म में नजर आ रहे हैं। शुरुआत करते हैं याकूब वैडलेक से, जो कि चेक रिपब्लिक से आते हैं, जिन्होंने सिल्वर जीता था जब नीरज ने अपना गोल्ड मेडल जीता था टोक्यो गेम्स में। One to watch out for Neeraj से इस सीजन ज्यादा लंबा थ्रो किया है। उसके अलावा one more name to watch out for is Julian Weber.
आपको शायद याद होगा पिछले जर्मन थे जो बहुत बड़ा खतरा साबित हो रहे थे, योहानेस वेटर, या you might remember him. Johannes Vetter ने पेरिस के गेम्स में क्वालिफाई नहीं किया। वो इसलिए नहीं कर पाए क्योंकि उनको काफी सारी इंजरीज की तकलीफ हुई है। योहानेस वेटर वही आदमी है जो 90 मीटर से ऊपर ऐसी मजाक मजाक में फेंक दिया करते थे, बट टोक्यो में गोल्ड मेडल उनके नाम नहीं रहा। जूलियन वेबर अब उनके रोल में आ चुके हैं जर्मन कैंप से। जूलियन वेबर भी एक और खिलाड़ी हैं याकूब वैदलेक जैसे, जो कि नीरज से लंबी थ्रो इसी सीजन मार चुके हैं। So just on form Jakub Vadlejch और जूलियन वेबर उनसे बेहतर परफॉर्म करते आए हैं, but we said it, Neeraj ने अपने आप को बचा के रखा है। उसके अलावा कंपेरेटर्स में देखा जाए तो एक बंदा जिसका नाम आप सब जानना चाहेंगे और याद रखना चाहेंगे वो है 19 वर्षीय जर्मन मैक्स डेनिंग। अभी 19 वर्षीय खास क्यों है? क्योंकि ये अकेला टीनेजर है जिसने 90 मीटर से ज्यादा की थ्रो यानी 90.02 मीटर्स की थ्रो इसी सीजन की है। थोड़ा सा फॉर्म में गिरावट उनकी आई है, लेकिन अगर 19 साल का बंदा एक फ्रेश बॉडी और एक फुली फिट बॉडी के साथ 90 मीटर से ऊपर थ्रो कर सकता है, जो नीरज ने आज तक कभी अपने करियर में नहीं किया, तो खतरे का सबब बन सकते हैं। I know qualification है तो शायद सब अपना बेस्ट ना दें, सिर्फ क्वालिफिकेशन मार्क को क्रॉस करें, but on the 8th of August he could be one to watch out for. उसके अलावा कंपेरेटिव फील्ड में अरशद नदीम दिखने वाले हैं, पाकिस्तानी भाई हमारे Arshad Nadeem, he is one to watch out for. थोड़ा सा इंजरी की प्रॉब्लम्स उनको भी रही है, उनकी फॉर्म में भी थोड़ा सा गिरावट आई है, but you never know. On the day, it's the Olympic Games, you never know what can happen. Another guy to watch out for perhaps is Anderson Peters, जो कि दो बार के वर्ल्ड चैंपियन हैं इसी इवेंट में। क्या नीरज को वो तकलीफ दे सकते हैं? तो ये 5-6 नाम जो है, इनके नाम आप कंठस्थ कर लीजिए, मेमोराइज देम, because जब Neeraj Chopra उस फाइनल में दिखेंगे 8 तारीख को, तब ये सारे नाम जो है वो उस गोल को उनसे छीनने की कोशिश करेंगे। हमारे जो बाकी रिप्रेजेंटेटिव्स हैं उसमें किशोर जैना है, डीपी मनु हो सकते थे बट अनफॉर्चुनेटली उन्होंने एक डोपिंग टेस्ट फेल किया, इसलिए वो रिप्रेजेंट नहीं कर रहे हैं भारत को। लेकिन किशोर जैना ने एशियन गेम्स का सिल्वर जीता था। यस, इंडिया फिनिश 1-2, नीरज को गोल्ड मिला था एशियन गेम्स में, सिल्वर गया था किशोर जैना के पास। वो भी क्वालिफाई करने की कोशिश करेंगे। He may not be as good as the rest of the competitive field, but it's just good to see another Indian in this event. So I'm praying that Kishore Jena also qualifies. आगे चलते हैं थोड़ा सा रेसलिंग की तरफ, क्योंकि विनेश फोगाट की ट्रॉफी कैबिनेट में सिर्फ एक चीज मिसिंग है और वो है एक ओलंपिक मेडल। बहुत सारी उम्मीदें हैं विनेश फोगाट से। अंतिम पांगल के 53 kg category में आने की वजह से थोड़ा सा पीछे जाना पड़ा है विनेश फोगाट को, लेकिन उनकी वेट कैटेगरी में एक समस्या आ गई है। अब बीवी कहेगी यार तुम तो पॉजिटिव न्यूज लाने वाले थे, लेकिन हकीकत बताना भी आपके लिए बहुत जरूरी है, क्योंकि अगर कल को चीजें अपने हिसाब से ना जाएं तो कंपेटिटिव फील्ड के बारे में जानना थोड़ा सा जरूरी हो जाता है। यूई सुसाकी उनकी फील्ड में राउंड ऑफ 16 में दिखने वाली है। यूई सुसाकी कौन है? विनेश फोगाट की पहली अपोनेंट अपनी पहली बाउट में राउंड ऑफ 16 में। ये वही है जो कि 5 बार की चैंपियन है। ये वही है जिन्होंने टोक्यो में न केवल गोल्ड जीता था इस वेट कैटेगरी में, बट उसके अलावा एक भी पॉइंट पूरे कैंपेन में ड्रॉप नहीं किया था। That's the kind of threat Yui Susaki can pose for Vinesh Phogat. तो यानी विनेश को अगर क्वार्टर फाइनल में जगह अपनी बनानी है तो इस बहुत बड़े से खतरे के बादल को तोड़ना पड़ेगा। Touchwood, Vinesh can do something that a lot of people may not expect. Now, back to the positives, we'll move to the hockey match. India versus Germany. Germany की वही टीम जिसको हमने ब्रॉन्ज मेडल मैच में हरा के टोक्यो में 41 साल के इंतजार को खत्म किया था। दो बार 2 गोल से पिछड़े थे, 3 बार के ओलंपिक चैंपियंस जर्मनी से। बहुत खतरनाक टीम है, कई बार अपने ग्रुप स्टेजेस में वो ये दिखा चुके हैं। बहुत एलीट टीम है, बहुत सारे पॉजिटिव चेंजेस उनकी टीम में हुए हैं उस Olympics से लेके इस Olympics में, लेकिन you never know what can happen. अगर हम 10 खिलाड़ियों के साथ ग्रेट ब्रिटेन को 1-1 की बराबरी पे रोक सकते हैं, अगर हम ऑस्ट्रेलिया को पहली बार 1972 के बाद ओलंपिक गेम्स में हरा सकते हैं, अगर हम बेल्जियम जैसी स्ट्रॉन्ग टीम के खिलाफ 1-0 की बढ़त ले सकते हैं और ऑलमोस्ट मैच बराबरी पे खत्म कर सकते हैं, तो भले ही अमित रोहिदास इस मैच में सस्पेंडेड हो, पर हमारे 10 खिलाड़ी ही अगर काफी थे, तो अगर 11 एक साथ होके 22 की तरह जान लगाएंगे, so you never know. And that is the motto of these Olympics, you just never know. वापस मुड़ के देखेंगे इन ओलंपिक गेम्स में बहुत सारी could have, would have, should have की स्टोरीज निकल के आएंगी, लेकिन जो हाथ में है उसे खोना नहीं है भारत, उसे खोना नहीं है India. Neeraj Chopra, Kishore Jena, Vinesh Phogat, Indian hockey team, we are with you on day 11.